दोस्तो ओडियाई वर्ल्ड कप 2023 के लिए भारती टीम के 15 सदसी स्कॉइट का ऐलान कर दिया गया है दोस्तो यूटूब पर सबसे पहले हम आपको ये जनकाई देने जा रहे हैं भारती टीम की स्कॉइट को जानने के लिए आप वीडियो में लास तक बने रहें क्योंकि रोह पहले सुरूआत करते हैं भारती टीम के बल्लेबाजों की दोस्तो भारती टीम की वर्ल्ड केम में बैलेइबाजमां वत प्रस कमार तो हाल ही में हुए आश्चलेग खलाब दूसरे ओडियाई मैच में ताहल का मचा कर रख दिया था और दोस्तो नमबर पांच की बात करें तो नमबर पांच पर आएंगे केर रहुल और नमबर चे पर इसान के सान, नमबर साथ पर फिरे साइयर और आठवे बले बाच की बात करें तो वो होंगे आरदिकपांडिया जो भाथी टीम के आर्ल राउंडर बले बाच है तो दोस्तो ये बैटमन है जो भाथी टीम के तरह से वर्ल्ड कप में खेलने वाले हैं दोस्तो अगर मैच के दोरान इन में से किसी को भी चोड लग जाती है या कोई अन्फिट महसुच करता है तो उनकी जगह पर नए बल्ले बाजो को सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तो अगर बात कीजा बहाती टीम के लिए वल्ड कम में खेलने वाले बालरों की तो नमबर एक की बात करें तो वो है मुहमद सिराज जी हाँ दोस्तो रोहिष सरमा ने मुहमद से आज की खतरनाक बोलिंग को देखते हुए उनको वल्ड कम में चुन लिया है अब अग बहुती खतरनाक बज़सं किया था और उनका नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड में सामिल हो गया है अब बात करते हैं नमबर तीन के बॉलर की तो वो है अच्छत पटेल जिहां दोस्तों भाती टीम के लिए वर्ल्ड कम में खेलने वाले तीसरे गेंद बाच चुने गए हैं अच्छ दोस्तों भाती टीम के दो आल राउंडर बले बाज जो हर मैच में खेलने वाले हैं वो हैं हार्दिक पांडिया और अच्छत पटेल दोस्तों नमबर 6 के बॉलर की बात की जाए तो वो हैं बुमराह अगर वो फिट हो जाते हैं तो उनको टीम इंडिया में ले लिया जाए क्योंकि बुमराह अभी तक सही से फिट नहीं हो पाए हैं दोस्तों इस बार वर्ल्ड कप भारत में ही खेला जाएगा और वर्ल्ड कप का पहला मकाबला 5 अक्टूबर से खेला जाना है और इसमें भारती टीम के बल्ले बाज फुल फॉर्मेच चल रहे हैं तो क्या दोस्त हैं ने स्टूडियो में ऐसी अपडेट के साथ